दोस्तों, मैं मनसाराम वर्मा अपने चैनल SM STUDY GURU पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम 4 जनवरी 2020 को हुआ था और उसके ऑफिशियल पेपर और Official answer key के साथ हम प्रस्तुत हो रहे हैं। तो जिन साथियों ने एग्जाम दिया है वो अपना मैच भी कर सकते हैं और साथ ही साथ भविष्य में जिनका भी UPSSSC से रिलेटेड कोई भी एग्जाम है उनके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आयोग के सही आंसर्स को जानना बहुत जरूरी हो जाता है। तो स्टार्ट करते हैं पेपर को। ये इवनिंग शिफ्ट का पेपर है और एवी सीरीज का पेपर है। तो इसका पहला क्वेश्चन, संज्ञा के जिस रूप से स्त्रीत्व का बोध होता है उनमें कौन सा लिंग होता है? तो Official answer key से हम आंसर बताएंगे। तो जिनको भी किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो रहा है आंसर की के बाद भी, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। तो फर्स्ट का आंसर होगा स्त्रीलिंग। स्त्रीलिंग इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकारांत स्त्रीलिंग शब्द का बहुवचन बनाने के लिए क्या किया जाता है? तो दूसरे का आंसर सी। नेक्स्ट है, उर्दू शब्द सौदा का बहुवचन में क्या रूप होता है? तो तीन का आंसर होगा ऑप्शन बी, उसके रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता है। नेक्स्ट है, चार नंबर क्वेश्चन है, मैं का बहुवचन। तो मैं का बहुवचन ए यानी कि हम होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अशुद्ध है? तो अशुद्ध बताया गया है बी ऑप्शन को। व्यक्तिवाचक अकारांत पुल्लिंग संज्ञाओं का रूप बहुवचन में बदल जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, चरण कमल बंदो हरिराई इस काव्य में अलंकार बताना है। तो छह नंबर का आंसर होगा ऑप्शन बी, रूपक अलंकार। नेक्स्ट है, बांधा था विध को किसने इन काली जंजीरों में? तो इसमें अलंकार पूछा हुआ है। तो सात नंबर में डी ऑप्शन सही है, अतिशयोक्ति। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा कथन पूरी तरह तत्-, तत्पुरुष समास से संबंधित है? तो आठ का सही आंसर ऑप्शन सी होगा, यानी कि इसमें प्रायः उत्तर पद प्रधान होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, जिस सामासिक शब्द को में पूर्व पद और उत्तर पद गौण होता है उस कोई तीसरा पद प्रधान होता है, तो उसको क्या कहते हैं? तो नौ का सही आंसर है ए ऑप्शन, बहुव्रीहि। नेक्स्ट है, अनुरूप में कौन सा समास है? तो दस का सही आंसर ऑप्शन डी है, अव्ययी भाव समास। यथोचित का सही संधि विच्छेद बताना है, तो ग्यारह का सही आंसर ऑप्शन सी होगा, यथा प्लस उचित। नेक्स्ट प्रश्न है, विद्यार्थी का सही संधि विच्छेद है, तो बारह का सही आंसर बी ऑप्शन है, विद्या प्लस अर्थी। नेक्स्ट प्रश्न है, नाविक का सही संधि विच्छेद बताइए, तो तेरह का सी ऑप्शन सही होगा, नौ प्लस एक। व्यवहार का सही संधि विच्छेद बताना है, तो चौदह का सही आंसर होगा ए ऑप्शन, बी प्लस औ प्लस हार। नेक्स्ट प्रश्न है, सावधान का सही संधि विच्छेद, पंद्रह का डी बताया गया है, सा प्लस अवधान। महर्षि का सही संधि विच्छेद, सोलह नंबर क्वेश्चन का आंसर बताया गया है सी ऑप्शन, महा प्लस ऋषि।
निश्चल का सही संधि विच्छेद सत्रह का ए ऑप्शन सही होगा, नी प्लस चल। नेक्स्ट प्रश्न है, सद्धर्म का सही संधि विच्छेद अट्ठारह का सही आंसर है option number D, option number D यानी कि सत प्लस धर्म। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो 19 का सही आंसर ऑप्शन बी होगा, यानी कि राह चलते दोनों में तकरार हो गई। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो 20 का सही आंसर ए ऑप्शन है, गंदा पानी उबाल कर पिएं। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। 21 का सही आंसर ऑप्शन ए है, सीधी लकीर खींचना बहुत कठिन है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो 22 का सही आंसर ऑप्शन बी बताया गया है, भूस्खलन से सैकड़ों घर तबाह हो जाते हैं, हो गए। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो 23 का सही आंसर ऑप्शन डी होगा, पेड़ लगाओ जीवन बचाओ। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो 24 का ए ऑप्शन सही है, मनुष्य के शरीर में स्थित आलस्य उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। नेक्स्ट प्रश्न है, आंसू पीकर राह पूछना, रह आंसू पीकर रह जाना, मुहावरे का सही अर्थ बताना था। तो इसका डी ऑप्शन सही होगा, चुपचाप दुख सह लेना। नेक्स्ट है, आंधी आवे बैठ गंवावे। तो 26 का सही आंसर ऑप्शन बी बताया गया है, विपरीत परिस्थिति में उपयुक्त समय आने का इंतजार करना। तो पूरी आंसर की आपको मिलेगी, 130 प्रश्न थे, पूरे ऑफिशियल साइट से बताए जा रहे हैं। 27 की किताब का कीड़ा होना, तो 27 का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि बहुत अधिक पढ़ने वाला। नेक्स्ट है, कच्चा चिट्ठा खोलना, उपर्युक्त अर्थ बताना है। तो 28 का ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, सारा भेद खोल देना। नेक्स्ट है, त्रिशंकु होना, त्रिशंकु होना बी ऑप्शन सही माना गया है, किसी और का ना रह जाना, त्रिशंकु होना किसी और का ना रह जाना। नेक्स्ट प्रश्न है, भई गति सांप छसुंदर केरी, लोकोक्ति का अर्थ बताना है। तो 30 का डी ऑप्शन सही है, दुविधा में होना। नेक्स्ट है, घाट घाट का पानी पीना, लोकोक्ति का उपयुक्त अर्थ बताएं। तो 31 का ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, अनेक क्षेत्रों का अनुभव। और जिन प्रश्नों में आपको कोई डाउट हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, जिससे कि हम आपको बता सकें कि इसमें ऑब्जेक्शन करना है कि नहीं करना है। तो 31 का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है 32, 32 का मूर्त शब्द का विलोम बताना है, अमूर्त होगा, ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट है सम शब्द का विलोम, सम शब्द का विलोम होगा सी ऑप्शन, विषम। नेक्स्ट है लोक शब्द का विलोम, डी ऑप्शन है परलोक। नेक्स्ट है सम्मुख शब्द का विलोम, ए ऑप्शन होगा विमुख। वक्ता शब्द का विलोम सी ऑप्शन होगा श्रोता।
नेक्स्ट है, आवृत्त शब्द का विलोम, इसमें डी ऑप्शन होगा, अनावृत्त। नम शब्द का पर्यायवाची बताना है तो 38 का डी ऑप्शन सही होगा, आद्रा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द डर का पर्यायवाची नहीं है? तो उनतालीस में ए ऑप्शन सही होगा, सीती। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कुशल का पर्यायवाची नहीं है? तो 40 का बी माना गया है, अच्छ। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पक्षी का पर्यायवाची नहीं है? तो 41 का सी ऑप्शन सही है, पंथी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुत्री का पर्यायवाची नहीं है? तो 42 का बी ऑप्शन सही है, दौहित्र। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द निंदा का पर्यायवाची है? तो 43 में ए कुत्सा माना गया है, कुत्सा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दुष्ट का पर्यायवाची नहीं है? तो 44 का बी ऑप्शन सही होगा, खलक। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो 45 का ए ऑप्शन सही होगा, प्रतीत। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? तो 46 का डी ऑप्शन सही है, उजास। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो 47 का ए ऑप्शन सही है, किशन। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद, तद्भव नहीं है? तो 48 का बी ऑप्शन सही होगा, अधर। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो 49 का सी ऑप्शन सही होगा, पानिप। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो 50 का डी ऑप्शन सही होगा, उपखान। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम तद्भव नहीं है? तो 51 का बी ऑप्शन सही है, तद्भव। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो सी ऑप्शन सही होगा, उलझन। नेक्स्ट प्रश्न है, रात में विचरण करने वाला प्राणी क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर बताना है। तो 53 का डी ऑप्शन सही होगा, निशाचर। जो खाने योग्य ना हो उसको क्या कहते हैं? ए ऑप्शन, अखाद्य। नेक्स्ट प्रश्न है, जिसके घर, जिसके पास घर ना हो तो उसको कहेंगे अनिकेत। क्या कहेंगे? अनिकेत। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से गुस्से का समानार्थी नहीं है, तो छप्पन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, अपकर्ष। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द मद का समानार्थी नहीं है? तो मद का 57 का ए ऑप्शन सही होगा, शिथिल। जिन भाववाचक संज्ञाओं में के अंत में हट होता है उनका लिंग होता है, तो 58 का क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही होगा, स्त्रीलिंग। नेक्स्ट है, पुल्लिंग संज्ञा के स्थान पर स्त्रीलिंग कर देने से काला विशेषण का क्या रूप होगा? तो इसका सही आंसर डी होगा, काली। नेक्स्ट है, कव्वाली शब्द कौन सा लिंग का है? तो इसका बी ऑप्शन सही है, स्त्रीलिंग।
नेक्स्ट हम 61 रीजनिंग सेक्शन की बात करते हैं तो 61 में ए ऑप्शन डी सही है, ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट प्रश्न है 62, 62 में ए ऑप्शन है। रीजनिंग का डिस्कशन करवाया गया है, आप उसको देख सकते हैं, वीडियोस आपको चैनल पे मिल जाएंगे। 63 का बी ऑप्शन सही है, सेफ गार्ड। नेक्स्ट प्रश्न है 64, इसका सी ऑप्शन सही है, यन। नेक्स्ट है 65, डी ऑप्शन सही माना गया है, 65 डी। नेक्स्ट प्रश्न है 66, इसमें बी ऑप्शन सही है, एल। नेक्स्ट है 67, सी ऑप्शन सही है, यानी कि यम। नेक्स्ट प्रश्न है 68 नंबर, इसका ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है 69, इसका बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट प्रश्न है 70, इसका सी ऑप्शन सही होगा, 34। 71 का ए ऑप्शन सही है, ओ टी ई। 72, इसका बी ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन यानी कि 8। नेक्स्ट है 73, 73 का ए ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन यानी कि केवल निष्कर्ष एक मेल खाता है। नेक्स्ट प्रश्न है 74, 74 का सी ऑप्शन, सी ऑप्शन। तो जिनको रीजनिंग का डिटेल्ड वीडियो देखना है तो चैनल पर विजिट कर सकते हैं। 75 ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है 76, इसका सी ऑप्शन सही होगा, यानी कि भूक्षरण मानव जाति के अनुचित कार्यों जैसे अतिचारण या कृषि की अनुपयोगी पद्धतियों का परिणाम है। नेक्स्ट प्रश्न है 77, बी ऑप्शन सही होगा इसका, बी ऑप्शन। नेक्स्ट प्रश्न है 78, बी ऑप्शन इसका भी सही है, गुलाबी। नेक्स्ट प्रश्न है 79, 79 का सही आंसर होगा आपका डी ऑप्शन, यानी कि भूगोल। 80, 80 में होगा बी ऑप्शन, हिमकुटी। 81 में होगा डी ऑप्शन, खड़ी चट्टाने। नेक्स्ट है 82, 82 में ऑप्शन सही होगा सी, सेमिनार संगोष्ठी जिसको कहते हैं। नेक्स्ट है 83, इसका बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट 84, 84 का डी ऑप्शन सही है, यानी कि 325। 85, 85 का सही आंसर होगा सी ऑप्शन, 23।
86 डी ऑप्शन धुन होगा। नेक्स्ट है 87, इसका डी ऑप्शन है, डी ऑप्शन यानी कि छः सही होगा। नेक्स्ट है 88, तो इसका सी ऑप्शन सही है। सभी आंसर आपको Official answer key से बताए जा रहे हैं। 89 बी ऑप्शन सही होगा। और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। 90 नंबर में सी ऑप्शन माना गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, ये जीएस सेक्शन है, इसमें 40 क्वेश्चंस होंगे जो कि आपके आने वाली परीक्षाओं के लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। कोई भी क्वेश्चंस कभी भी रिपीट हो सकता है, तो ध्यान से आप मैच करें। 91 उत्तर प्रदेश राज्य में शहर पीतल के बर्तन और हस्तशिल्प के लिए प्रसिद्ध है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी होगा, मुरादाबाद। नेक्स्ट है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो 92 सी ऑप्शन सही है। ये कई बार रिपीट हो चुका है UPSSSC के एग्जाम में। 1916 2016 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जनपद कौन सा है? 93 में बी ऑप्शन सही होगा, कानपुर नगर। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में वर्ष 2018 के लिए प्रति व्यक्ति घरेलू जीडीपी यानी कि सकल घरेलू उत्पाद सबसे अधिक था? तो 94 का ऑप्शन सी सही है, गौतम बुद्ध नगर। उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प निम्नलिखित में से कौन है? तो 95 का डी ऑप्शन सही होगा, पलास। नेक्स्ट है, वर्ष 2019 में उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि को से शुरू किया गया, तो 96 का ऑप्शन बी सही होगा, गोरखपुर। नेक्स्ट प्रश्न है, दुमपुख्त उत्तर प्रदेश में की एक लोकप्रिय प्रक्रिया है, तो 97 का आंसर होगा ए, व्यंजन पकाने की। भोजन के समय खाद्य पदार्थों को सजाने की औपचारिक परंपरा निम्नलिखित में से कौन है? तो 98 में सी ऑप्शन सही होगा, दस्तरखान। अगर आपने आंसर मैच कर लिया है, मैच करने के बाद आप अपने कमेंट करके बताएं कितने मार्क्स बन रहे हैं, और कट ऑफ का वीडियो आपको मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं या फिर वीडियोस में देख सकते हैं चैनल पे। 99 क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश को किस किस शहर को सिरेमिक सिटी कहा जाता है? तो 99 का डी ऑप्शन सही है, खुर्जा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का सब एक छोटा सा शहर अपनी लाल मिट्टी के सजावटी बर्तनों के लिए जाना जाता है, तो 100 का सी ऑप्शन सही होगा, चुनार। नेक्स्ट प्रश्न है, नृत्य और संगीत की एक शैली से संबंधित लखनऊ घराना का दूसरा नाम, तो 101 का डी ऑप्शन पूरब घराना। नेक्स्ट है, वर्ष 2017-2018 में काफ़ी उत्पादन में भारत का स्थान पूछा गया है, तो 102 का सही आंसर ऑप्शन सी है, सातवां।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा देश भारतीय चाय का सबसे बड़ा आयातक है, यानी कि इंपोर्टर ऑफ इंडियन टी? तो 103 का सही आंसर बी ऑप्शन है, रूस। नेक्स्ट है, वर्ष 2000 वर्ष में कोलकाता के पास हुगली नदी पर रिसड़ा में पहली जूट मिल स्थापित की गई थी। तो 104 का सही आंसर होगा ऑप्शन बी 1855। एशिया का सबसे बड़ा मसाला बाजार निम्नलिखित में से किसे माना जाता है? तो 105 का सही आंसर ऑप्शन ए है, खारी बावली, नई दिल्ली। निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी भारत की क्रिकेट टीम के लिए आधिकारिक प्रायोजक है? तो 106 का डी ऑप्शन सही है, Paytm. World police and fire games 2019 निम्नलिखित में से किस देश में आयोजित किया गया था? तो बी इसका सही होगा, चाइना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस फिल्म को 2019 में छाछठवां राष्ट्रीय पुरस्कार जीता? तो 108 का ए ऑप्शन सही है, हेल्लारो। नेक्स्ट है, शारदीय विषुव रात दिन बराबर 2019 में को था? तो 2019 का पूछा गया है, तो 109 में ए ऑप्शन सही है, 23 सितंबर। 2019 में निम्नलिखित में से किसे वीर चक्र से सम्मानित किया गया? तो 110 में सी ऑप्शन सही है, विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान को। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2019 भारत में स्थान है, तो 111 का बी ऑप्शन सही है, बावनवां। जनसंख्या के आधार पर देशों और निर्भरताओं की सूची में भारत की रैंक क्या है? तो 112 में बी ऑप्शन सही होगा, दो। नेक्स्ट है, भारत के किस शहर ने स्वच्छ सर्वेक्षण नेशनल रैंकिंग 2019 में पहला स्थान प्राप्त किया है? तो सी ऑप्शन सही है, इंदौर। नेक्स्ट है, वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी भारत में एक जुलाई को पेश किया गया, तो सन पूछा गया है, तो 114 में सी ऑप्शन सही है, 2017। नेक्स्ट है, राज्यसभा की विशेष शक्ति इस आशय का प्रस्ताव अपनाकर संविधान के अनुच्छेद में दिया गया है कि वह राज्य सूची में शामिल किसी भी मामले के संबंध में कानून बनाने के लिए संसद को सशक्त बना सके। तो 115 का ऑप्शन नंबर डी सही है, दो सौ उनचास। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों विभागों के काम की जांच करने के लिए विभाग से संबंधित अस्थायी समितियों की स्थापना में की गई ताकि संसद के प्रति सरकार की जवाबदेही और मजबूत किया जा सके। तो 116 का ऑप्शन बी सही हो रहा है, उन्नीस सौ तिरानवे। नेक्स्ट है, पांचवें अनुसूची क्षेत्रों फिफ्थ शेड्यूल्ड एरिया वाले कितने राज्य पंचायतों अनुसूचित क्षेत्रों तक विस्तृत से संबंधित अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे के तहत आते हैं? तो 117 का ऑप्शन सी सही होगा, दस।
नेक्स्ट प्रश्न है, अनुच्छेद के प्रावधानों के तहत लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक को राष्ट्रपति द्वारा बुलाया जाता है। तो 118 में ऑप्शन सी सही होगा, 108। नेक्स्ट प्रश्न है, लोकसभा में मतदान करते समय टाई की स्थिति के पास वोट डालने की शक्ति किसके पास होती है? तो 119 का बी ऑप्शन सही होगा, स्पीकर। भारत के किस राज्य में भारत में कर्क रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के अति समीपस्थ शहर है? 120 में सी ऑप्शन सही है, त्रिपुरा। नेक्स्ट है, उस पड़ोसी राज्य की पहचान करें जिसके पास साथ भारत अपनी सबसे लंबी सीमा साझा करता है। तो 121 में डी ऑप्शन सही है, बांग्लादेश। नेक्स्ट है, भारतीय प्रायद्वीप तक फैला हुआ है। तो 122 का सही आंसर बी है, हिंद महासागर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से दुनिया की सबसे तंग घाटी कौन सी है? तो 123 का डी ऑप्शन सही होगा, द ग्रैंड कैनियन. निम्नलिखित में से कौन दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि माजुली, असम। नेक्स्ट प्रश्न है, ताजमहल के सुलेखक कैलीग्राफर ने 1648 ईस्वी में इसकी रचना की और पूरा किया। तो 125 का सी ऑप्शन सही है, अमानत खान सिराजी। नेक्स्ट प्रश्न है, स्वतंत्रता सेनानियों भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी की सजा दी गई थी, तो सन बताना है। तो 126 का बी ऑप्शन सही होगा, 1931। नेक्स्ट है, मैं ब्रिटिश सरकार ने भारत में सरकार की संरचना में कुछ सुधारों की घोषणा की जिन्हें मार्ले मिंटो सुधार के रूप में जाना जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी होगा, 1909। राज्य में व्यवसाय स्थापित करने के उद्देश्य से उद्योग बंधु उत्तर प्रदेश सरकार का I S I S O प्रमाणित स्तरीय निकाय है और यह सभी औद्योगिक अनुमोदनों को समाहित करता है। तो 128 का सी ऑप्शन सही है, तीन। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में सॉफ्टवेयर निर्यात की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का स्थान पूछा गया है। तो एक सौ उनतीस में डी ऑप्शन सही होगा, यानी कि चौथा। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ष 2018 में राज्य का दौरा करने वाले घरेलू पर्यटकों के मामले में उत्तर प्रदेश का स्थान, तो दूसरा स्थान है, बी ऑप्शन सही होगा। तो इस प्रकार 130 क्वेश्चन आपके कंप्लीट हुए और जिन क्वेश्चनों में आपको किसी भी प्रकार का डाउट है, ये Official answer key है। जो आंसर UPSSSC आयोग ने बताया है वही हमने आपको बताया हुआ है। अगर किसी प्रश्न में डाउट है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताएं और अपना स्कोर शेयर करें, जिससे हम आपको सही दिशा निर्देश दे पाएँ। Thank you so much.